दोस्तों, इस समय मुश्किल से ही कोई सेक्टर ऐसा होगा जिसमें भारत ने कदम ना रखे हों। लगभग सभी सेक्टर में भारत तेजी से ग्रो कर रहा है। भारत पूरी तरह से आत्मनिर्भर बनने की ओर काम कर रहा है। भारत की इस ग्रोथ को देखते हुए ही दुनिया भर के देश भारत के साथ ट्रेड करने को लेकर एक्साइटेड है और यहाँ तक कि भारत को अपनी टेक्नोलॉजी भी देने को तैयार है। अगर चीन की बात करें तो चीन की इकोनॉमी लगातार गिरती जा रही है, जिसकी वजह से दुनिया भर के इन्वेस्टर्स ने चीन से अपना पैसा निकालकर भारत में लगाना शुरू कर दिया है। चीन के बाद दूसरा सबसे बड़ा Market भारत ही है, इसीलिए अब यूरोप एनर्जी सेक्टर में भारत की हेल्प चाह रहा है। खबर निकलकर सामने आ रही है कि यूरोप भारत के साथ मिलकर फ्यूल सेल्स की मैन्युफैक्चरिंग करने को लेकर बातचीत कर रहा है और इसके लिए यूरोप भारत को अपनी टेक्नोलॉजी भी देने को तैयार है। फ्यूल सेल्स क्या है और इनका क्या काम है, इसके बारे में आपको आगे वीडियो में बताएंगे। वहीं पर हमारी दूसरी खबर जर्मनी से है। दरअसल जर्मनी ने भारत को एक बहुत बड़ा ऑफर दिया है, जिसके तहत जर्मनी भारत को अपनी डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन देने को तैयार है। वहीं भारत को इन सबमरीन की जरूरत भी है। जर्मनी के इस ऑफर के बारे में भी आपको वीडियो में डिटेल से बताएंगे। दोनों खबर काफी इंटरेस्टिंग है, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। साथ ही अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन को दबा ले, जिससे हमारी आने वाली डेली ऐसी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। दरअसल दोस्तों, एक समय था जब यूरोप भारत को गिनता तक नहीं था और हमेशा भारत को लूटने पर रहता था। वहीं पर आज एक ऐसा समय है जब यूरोप भारत के आगे घुटने टेक कर खड़ा हुआ है और भारत की हेल्प चाहता है। दरअसल चीन से बचने के लिए यूरोप के पास एकमात्र ऑप्शन भारत ही है और दुनिया में इस वक्त भारत ही एक ऐसा देश है जो मंदी के दौर में भी तेजी से ग्रो कर रहा है। यूरोप को सबसे बड़ा डर है कि एनर्जी सेक्टर पूरी तरह से चीन के हाथों में ना चला जाए, क्योंकि चीन हाइड्रोजन के मामले में बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है और हाइड्रोजन को ही फ्यूल ऑफ द फ्यूचर कहा जा रहा है। ऐसे में पॉसिबिलिटी है कि चीन इस सेक्टर में डोमिनेटिंग कंट्री साबित होगा। यूरोप का मानना है कि अगर ऐसा ही चलता रहा तो 2030 तक यूरोप पूरी तरह से एनर्जी के लिए चीन पर डिपेंड हो जाएगा, जैसा कि वह पेट्रोलियम के लिए रशिया पर डिपेंड है। इसीलिए यूरोप ये कोशिश कर रहा है कि एनर्जी सेक्टर में चीन पर डिपेंडेंसी को कम करने के लिए इसे भारत में ही शिफ्ट कर दिया जाए। आपको बता दें, अभी भी इलेक्ट्रोलाइट्स को लेकर वर्ल्ड के 50% Market पर यूरोप की डोमिनेंसी बनी हुई है, लेकिन वही बात फ्यूल सेल्स या लिथियम बैटरीज की की जाए तो चीन वर्ल्ड के 80% Market पर कब्जा जमाया हुआ है। यानी कि यूरोप हाइड्रोजन बनाना तो जानता ही है, लेकिन इस हाइड्रोजन से बनने वाली इलेक्ट्रिसिटी को स्टोर करने के लिए चीन पर डिपेंडेंट है। वहीं भारत की बात करें तो भारत में अप्रैल 2021 से लिथियम सेल के इंपोर्ट पर 10% और बैटरी पैक के इंपोर्ट पर 15% की इंपोर्ट ड्यूटी लगा दी गई है। ऐसा इसलिए किया जा रहा है क्योंकि भारत खुद एनर्जी स्टोरेज डिवाइस का सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरर बन सके। भारत के अंदर लगभग 10 के करीब कंपनियां लिथियम सेल्स का प्रोडक्शन शुरू कर चुकी है या फिर इस साल से शुरू करने जा रही है। दोस्तों, फ्यूल सेल्स एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसमें भारत ने कुछ खास काम नहीं किया है, तो वहीं चीन ने इस टेक्नोलॉजी में महारत हासिल कर ली है। यहां तक कि चीन ऐसे fuel cells two wheeler vehicle से लेकर बड़े-बड़े कार्गो शिप तक के लिए मैन्युफैक्चर कर सकता है। बता दें, फ्यूल सेल्स वो टेक्नोलॉजी है जिसको यूज करके हाइड्रोजन को इलेक्ट्रिसिटी में बदला जाता है। इस टेक्नोलॉजी में यूरोप तक चीन से बहुत ज्यादा पीछे है। यही वजह है कि यूरोप भारत से हेल्प चाहता है और भारत में फ्यूल सेल्स को मैन्युफैक्चर करने की प्लानिंग कर रहा है, क्योंकि यूरोप के पास फ्यूल सेल्स टेक्नोलॉजी तो है लेकिन लो कॉस्ट मैन्युफैक्चरिंग इकोसिस्टम मौजूद नहीं है, जिसके लिए सबसे अच्छा ऑप्शन भारत का है। वहीं यूरोप चीन से इसलिए डरा हुआ है क्योंकि ट्रेड वॉर के चलते चीन पहले से ही कुछ हाईली सेंसिटिव टेक्नोलॉजी के एक्सपोर्ट पर बैन लगा चुका है, जैसे कि रेयर अर्थ मटेरियल और सिलिकॉन सोलर वेफर्स। यूरोप किसी भी हालत में ये नहीं चाहता कि आगे चलकर एनर्जी सेक्टर में भी चीन ऐसा ही कुछ करे, और अगर पेट्रोलियम और हाइड्रोजन रिप्लेस कर ही देगा तो यूरोप के पास फ्यूल सेल सप्लाई होनी चाहिए और इसीलिए वह भारत पर काफी ज्यादा भरोसा कर रहा है। साफ है कि भारत के हाथ एक और बड़ा Market लगने जा रहा है। बहरहाल दोस्तों, बढ़ते हमारी दूसरी खबर की तरफ जो कि जर्मनी से निकलकर सामने आ रही है। दरअसल जर्मनी भारत से एक डील को लेकर बहुत ज्यादा एक्साइटेड है और इसके लिए जर्मनी ने भारत को एक बड़ा ऑफर भी दिया है। दरअसल हमारी इंडियन Navy को छह डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन की जरूरत है। वहीं इसके लिए टेंडर भी निकाला जा चुका है, लेकिन ये टेंडर कंप्लीट नहीं हो पाया क्योंकि इस टेंडर में शामिल देश जैसे कि रशिया, फ्रांस आदि बाहर हो गए थे। ये देश इसलिए पीछे हटे थे क्योंकि भारत ने इस टेंडर के तहत डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन के एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम यानी एआईपी सिस्टम की टेक्नोलॉजी मांगी थी, जिसे देने से सभी देशों ने मना कर दिया था और ये टेंडर अधूरा रह गया। वहीं अब इस टेंडर से बाहर निकला जर्मनी दोबारा से टेंडर में शामिल हो गया है और जर्मनी ने भारत को यू टाइप की अपनी सबमरीन ऑफर की है। इसके अलावा जर्मनी ने भारत को एक और ऑफर दिया है जिसके तहत जर्मनी का कहना है कि भारत को direct government to government submarine की डील कर लेनी चाहिए, जिससे भारत को टाइम पर सबमरीन की डिलीवरी मिल सके और ये टेंडर भी जल्दी कंप्लीट हो जाएगा। वहीं पर दोस्तों स्पेन की तरफ से भी भारत को सबमरीन को लेकर ऑफर दिया गया है, तो ऐसे में देखने वाली बात होगी कि भारत किस देश के साथ जाएगा। वैसे दोस्तों आपके हिसाब से भारत को जर्मनी और स्पेन में से किस देश को चुनना चाहिए, अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। साथ ही अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके हमारी आने वाली डेली ऐसी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन को जरूर दबा लें। फिर मिलेंगे ऐसी एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद। जय हिंद।